दोस्तों, बिहार एसएससी की ओर से काफ़ी बड़ी वैकेंसी निकाली गई है, जिसके लिए सारी डिटेल को रिलीज कर दी गई ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करके। हम आपको पूरे डिटेल समझाएंगे कि बिहार सचिवालय सहायक भर्ती के बारे में समझेंगे कि इस पद के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका क्वालिफिकेशन क्या होगा, कैसे अप्लाई होगा, syllabus क्या होगा, किस प्रकार के छात्रों को मौका मिलेगा, कितना फी लगेगा, ये कंप्लीट जानकारी आपको देखने को मिलेगा। आप चाहे तो इनके ऑफिशियल नोटिफिकेशन के जरिए भी ये सभी जानकारी को पढ़ सकते हैं, या नहीं तो आप डायरेक्ट गूगल में सर्च करें online update S T M dot com, इस Website पर आ जाएंगे। यहाँ पे लेटेस्ट जॉब वाले सेक्शन में बिहार सचिवालय सहायक भर्ती का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपके सामने एक आर्टिकल खुलकर आएगा जिसमें सारी जानकारी को बताई गई है। यहाँ पे आवेदन की जो प्रक्रिया है चौदह तारीख से अप्लाई होगा, यानी चौदह अप्रैल से होगा, जिसका अंतिम तिथि सत्रह मई रखा गया है। फी की बात कर ले तो फी यहाँ पे जनरल ई डब्ल्यू एस और बी सी ई बी सी के जो भी मेल कैंडिडेट होंगे उनको पाँच सौ चालीस रुपये देने होंगे, और वही general E B C B C E B C के जो भी फीमेल कैंडिडेट होंगे उनको एक सौ पैंतीस रुपये देने होंगे। एस सी एस टी वाले जो भी मेल फीमेल है एक सौ पैंतीस रुपये है, और ऑल इंडिया अगर आप कहीं दूसरे राज्य से आते हैं तो आपको पाँच सौ चालीस रुपये ही देने होंगे। पेमेंट ऑनलाइन ऑफलाइन मोड में रहेगा। जो भी छात्र छात्राएं आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन कर सकते हैं, चाहे आप किसी भी राज्य से आते हैं तो। एज की यहाँ पे कुछ लिमिट रखी जाती है, उस चीज़ को ध्यान रखिए। जनरल ई डब्ल्यू एस के मेल कैंडिडेट को इक्कीस से सैंतीस वर्ष मिलेगा और फीमेल कैंडिडेट को इक्कीस से चालीस वर्ष मिलेगा। बी सी ई बी सी के जो भी मेल और फीमेल कैंडिडेट होंगे इक्कीस से चालीस वर्ष है, और वही एस सी एस टी का मेल फीमेल कैंडिडेट होंगे उनको इक्कीस से बयालीस वर्ष की छूट आपको दी जाएगी। यहाँ पे योग्यता की बात कर ले और किस पद के लिए कितने सीटें रखी गई वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे सचिवालय सहायक के लिए जो है तेरह सौ साठ सीटें रखी गई और योजना सहायक के लिए एक सौ पच्चीस सीटें रखी गई है। इसके लिए अगर कोई छात्र ग्रेजुएशन पास है, किसी भी स्ट्रीम से है तो वह आवेदन कर सकते हैं। मलेरिया निरीक्षक के पद जो है एक सौ चौहत्तर है, इसके लिए बीएससी के जो छात्र डिग्री लिए हुए वही छात्र आवेदन कर सकते हैं। डाटा एंट्री ऑपरेटर का भी इसमें पद रखा गया है जो कि दो पद है, ग्रेजुएशन के साथ पीजीडीसीए होना चाहिए या जो छात्र बीसीए करके बीएससी आईटी कर रहे हैं वैसे छात्रों को मौका मिल सकता है। तो यहाँ पे सारी डिटेल बताई गई। टोटल सीट जो है इक्कीस सौ सतासी पदों पे ये बहाली रहने वाली है। अधिक जानकारी के लिए आप इनका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसे डाउनलोड कर कर पढ़ सकते हैं। और यहाँ पे ये भी देख सकते हैं कि किस कैटेगरी के लिए कितने सीटें आरक्षित की गई है वो भी आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। नीचे जब स्क्रॉल करेंगे यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक मिलेगा। इसका ऑनलाइन आवेदन की जो प्रक्रिया है चौदह तारीख से अप्लाई होगा, तो चौदह तारीख को अप्लाई वाला आपको video मिल जाएगा। इसी Website पे आकर आप अप्लाई भी कर सकते हैं। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उससे पहले हम आपको एग्जाम पैटर्न के बारे में जिक्र कर ले तो एग्जाम पैटर्न यहाँ पे आपको देखने को मिलता है जो कि डेढ़ सौ नंबर का आपका क्वेश्चन रहेगा और एक क्वेश्चन जो है चार नंबर के पूछे जाएंगे। अब नोटिफिकेशन हम डाउनलोड करना बताते हैं। यहाँ पे नोटिफिकेशन वाले पे जब क्लिक करेंगे आपके सामने इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन खुलकर आएगा, जहाँ पे बताया जा रहा है कि ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ होने की तिथि चौदह चार दो हज़ार बाईस है और अंतिम तिथि सत्रह पाँच दो हज़ार बाईस है। बिहार कर्मचारी चयन आयोग द्वारा ये नोटिफिकेशन रिलीज की गई है। यहाँ पे हमने जो जो पद बताया सभी पद के बारे में बताया गया कि किस पद के लिए कितने सीटें हैं, किस कैटेगरी में कितने हैं, तो आप यहाँ से भी आकर पढ़ सकते हैं। हम आते हैं नीचे, कुछ जिक्र है यहाँ पे, कुछ डिटेल आपको समझना जरूरी है। जैसे यहाँ पे एग्जाम पैटर्न के बारे में समझ लेते हैं। सभी प्रश्न आपका वस्तुनिष्ठ होंगे, यानी ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाएंगे और टोटल प्रश्न आपका डेढ़ सौ के होगी। एक प्रश्न का उत्तर अगर आप सही देंगे तो आपको चार अंक दिए जाएंगे। वही अगर आप एक भी प्रश्न का उत्तर गलत देते हैं तो एक अंक आपको कटौती की जाएगी, जिसका समय रहेगा दो घंटा पंद्रह मिनट का आपको समय दिया जाएगा। आप भाषा को चयन कर सकते हैं, हिंदी इंग्लिश किसी भी लैंग्वेज में आप इस प्रश्नों को हल आप कर सकते हैं। नीचे आएंगे, जो छात्र इसके लिए एग्जाम देंगे तो उनको क्वालिफाई होने के लिए किस प्रकार की सिलेबस होगा, तो सिलेबस के बारे में भी जिक्र की गई है कि ये सिलेबस आपका है किस चीज़ से, जैसे अगर सामान्य अध्ययन से कौन-कौन से जो क्वेश्चन है उठाए जाएंगे, किस चैप्टर से उठाए जाएंगे, उनका भी जिक्र यहाँ पे कर दी गई है। यानी कंप्लीट सिलेबस भी यहाँ पे आपको बता दी गई है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके इसको आप पढ़ सकते हैं। नीचे जब आप आएंगे, जो छात्र एग्जाम देंगे क्वालिफाई मार्क्स क्या रहेंगे, कितने नंबर पे आप क्वालिफाई किए जाएंगे, उनका भी सारा डिटेल है। सामान्य वर्ग के जो छात्र होंगे चालीस परसेंट है, पिछड़ा वर्ग के बताया गया है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए, महिला के लिए। तो यहाँ पे आप ये सारी डिटेल को देख सकते हैं। आवेदन जब स्टार्ट होगा आपको हम लाइव एक फॉर्म फिलअप करके आपको दिखाएंगे कि कैसे इसके लिए आवेदन करना है। इसके लिए आप क्या करें, अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन का रिलीज कर दी गई है और सारी डिटेल को बता दी गई कि कैसे आवेदन होगा। आवेदन करने के लिए जो छात्र ग्रेजुएशन पास कर चुके हैं वैसे तमाम छात्र छात्राओं को यहाँ पे मौका मिल सकता है। आप किसी भी राज्य से आते हैं। अधिक जानकारी के लिए online update S T M dot com के Website पर आकर और ये नोटिफिकेशन वाले सेक्शन में जो बिहार सचिवालय का पोस्ट है इसको आप पढ़ सकते हैं, जिसमें सारी जानकारी को बहुत ही बारीकी ढंग से बताई गई, आपको किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होगी। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक शेयर जरूर करें, साथ ही चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आने वाले वीडियो का जो भी नोटिफिकेशन होगा आपको मिल सकेगा। इसका ऑनलाइन आवेदन की जैसे ही प्रोसेस स्टार्ट होगा आपको एक वीडियो प्रोवाइड कर दी जाएगी हमारी टीम द्वारा। आपको एक परसेंट घबराने की भी आवश्यकता नहीं है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।